नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। बाजार में तो शानदार मूव आ रहा है, बढ़िया तेजी बन रही है और अभी निफ्टी 22,170 डे हाई पे ट्रेड कर रहा है। और आज की कहानी कुछ यही है कि मार्केट हर सेकंड, हर मिनट, हर आधे घंटे में आपके लिए लाइफ हाई लगा रहा है। In fact day high, life high सब कुछ आपको देखने को मिल रहा है आज के सेशन में। अभी यहाँ पे आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं Adani Group के स्टॉक्स के बारे में। Adani Group की बात की जाए तो काफी अच्छा मूव देखने को मिला है इनके कुछ स्टॉक्स में और एक खबर भी आ रही है और इस खबर को मैं आप सभी के साथ ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, बट ये हाईलाइट अभी दोबारा से हो रही है। ये एक्चुअली में कोई रिसेंट की खबर नहीं है, एक आध हफ्ते पुरानी खबर है ये। आ, पहले मैं स्टॉक्स के भाव बता दूं। Adani Enterprises लगभग 3300 के पास आपके लिए पहुंचता हुआ दिख रहा है, 3276 का अभी भाव है और 3299 का आज हाई लगाया है 3300। ये स्टॉक वही है जो आपके साथ 2900 2800 पे कहा था, लेके बैठे रहो, 3300 3400 जाने के लिए तैयार है। और केवल मैंने नहीं कहा था, आपको भी अंदर से कहीं ना कहीं लग रहा था अदानी चलेगा, लेकिन सिर्फ ये था कि यार मैंने 2300 पे देखा है अदानी एंटरप्राइज, 2400 पे देखा है, 2000 पे देखा है। मैंने आपसे 2350 2450 के बीच में भी कहा था कि एक्यूमुलेट करके बैठे रहो 3000 के लक्ष्य के लिए। उसके बाद 3000 पे मैंने आपसे कहा कि अभी तो चाल शुरू ही हुई है, अभी और ऊपर जाएगा। सब कुछ सॉल्व हो चुका है भाई साहब, जितनी दिक्कतें थी अब और तेज रफ्तार से ग्रो करने के लिए Adani Group तैयार है और Adani Group इस समय नंबर 1 भी बन चुका है। नंबर 1 से एक चीज याद आई, टाटा ग्रुप का इतना मार्केट कैप हो गया है इस समय कि पूरी पाकिस्तान की इकोनॉमी का नहीं है, तो ये हमारे लिए काफी बड़ी बात है। और खैर हम तो सुप्रीम है ही और पाकिस्तान का ही है, कुछ भी नहीं है, बट जो भी है टाटा ग्रुप ने मतलब मैंने आपके साथ 2 दिन पहले एक वीडियो कवर करी थी, 30 लाख करोड़ का मार्केट कैप टच किया था और अभी आज जितना market cap total Adani group, Tata group का है उतना पूरे पाकिस्तान की इकोनॉमी का नहीं है, तो काफी बड़ी बात है हमारे लिए। आगे बात करें <clears throat> Adani Enterprises की, तो 3276 के भाव पे ट्रेड कर रहा है। अदानी पोर्ट्स 1300 के ऊपर ट्रेड कर रहा है easily. Adani Wilmar, Adani power, Adani green, ये सब काफी अच्छा ट्रेड कर रहे हैं। मैंने आप सभी के साथ Adani Green में भी खरीदारी करने की राय दी थी 1900-2000 के लक्ष्य के लिए, 2000 हो गया है आज पूरा ही एग्जैक्टली 1975 ट्रेड कर रहा है, 1600 रुपए के करीब कहा था। तो ये स्टॉक्स चलने हैं ये सबको पता था, बस लेके बैठने की हिम्मत नहीं थी। जहां मैंने आप सभी के साथ कोशिश करी हिम्मत देने की, कॉन्फिडेंस देने की कि भाई साहब आपने सही पिक करा है स्टॉक, बैठे रहो, पैसा बनता रहेगा। अभी यहां से भी बनेगा। अच्छा, एक स्टॉक है जो नहीं चला है अभी तक Adani Group में, वो अदानी गैस, अदानी टोटल गैस का। अगर मैं अदानी टोटल गैस की बात करूं तो ये 1000 के करीब ही कंसोलिडेशन दिखा रहा है अभी तक, जिसमें बाकी के स्टॉक्स निकल चुके हैं, रैली दे चुके हैं, बट अदानी टोटल गैस में अभी तक कोई खास मूव नहीं आया है। इसमें एक ही मूव आया 531 से 1000 का और अभी तक 1000 रुपए पे ही ट्रेड कर रहा है। तो ये क्या चलेगा इसको लेकर मेरा कहीं ना कहीं डाउट अभी तक बना हुआ है, बाकी तो सब चल गया है।
अब आ जाता हूं मैं एक बार आपके साथ खबर पे। तो खबर वही है फंड जुटाने की। मैंने आप सभी के साथ ऑलरेडी डिस्कस की हुई है ये न्यूज़, बट एक बार दोबारा से एक्शन में आते हुए दिख रही है तो मैं आप सभी के साथ डिस्कस कर दे रहा हूँ कि क्या है एक्चुअल में पूरी की पूरी अपडेट, सो दैट आपको दोबारा से कहीं ना कहीं वही चीज जानने को मिल जाए। तो Adani Enterprises, sorry Adani group की बात करी जाए तो company in talks with sovereign fund, sovereign funds के साथ बात चल रही है Adani Group की फंड रेज करने को लेकर। देखिए, जब हिंडनबर्ग ने इनके ऊपर आरोप लगाए तो क्या सबसे बड़ी प्रॉब्लम हुई कि इन्हें पैसा नहीं दे रहा था कोई, फंड को प्रॉब्लम, फंड, फंड से रिलेटेड इनके ऊपर प्रॉब्लम आ गई। और Adani Group सिर्फ एक ही चीज जानता है, पैसा लो कर्ज पे, कंपनियों की ग्रोथ लाओ और वापस पैसा दो। इस ग्रोथ में इन्वेस्टर्स पैसा बना रहे थे, लेकिन जब पैसा ही नहीं बन रहा था तो कंपनी कारोबार को एक्सपेंड नहीं कर पा रही थी। लेकिन अब दोबारा पैसा मिलने लगा है क्योंकि सारे एलिगेशन झूठे निकल गए हैं। तो अब यहाँ पे एक बार फिर सॉवरेन बॉन्ड्स के साथ, सॉवरेन फंड्स के साथ बातचीत चल रही है, रेज करने जा रही है कंपनी अराउंड ढाई बिलियन डॉलर। ढाई बिलियन डॉलर ऑलमोस्ट बीस हजार करोड़ के करीब होता है। बीस हजार करोड़ रुपए Fund Raising की बात चल रही है Adani Group की। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, जब हिंडनबर्ग वाला मैटर हुआ था ना, तब अदानी एंटरप्राइज का एफपीओ आ रहा था और वो आ नहीं पाया था, वापस कर दिए थे सारे पैसे, एग्जैक्टली बीस हजार करोड़ का ही था। हो सकता है आपको फ्यूचर में दोबारा एफपीओ आता हुआ दिखे, क्योंकि उस समय तो कैंसिल हो गया था, फ्यूचर में वापस से आ सकता है, क्योंकि अब Adani Group दोबारा एक्सट्रीम लेवल पे अपने आप को एक्सपेंड करने की कोशिश करेगा और उसे कोशिश करने के लिए सिर्फ एक ही चीज चाहिए, वो है पैसा। और इन्हें पैसा कंपनियां देती हैं। दो रीजन है, इनके पास लैंड बहुत है, इनके पास एसेट्स बहुत हैं और सरकार का हाथ है। तो ये सारी चीजें Adani Group के लिए सुपर पॉजिटिव हो जाती हैं, जिसके चलते मुझे लगता है यहाँ पे इन्वेस्टर्स को कहीं ना कहीं बड़ा मुनाफा देखने को मिलेगा आगे चलकर। अभी भी मेरा मानना है कि अब कोई ऐसी वॉलेटिलिटी वाली प्रॉब्लम नहीं बनेगी, तो आप स्टिल होल्ड कीजिए और बने रहिए, उसी में फायदा है। सिलेक्टिव हो जाइए, वो एक अलग बात है, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कहाँ ज़्यादा तेजी दिखती है, स्कोप दिखता है। बाकी मेरा मानना है कि यहाँ से भी अभी मूव बचा हुआ है इन स्टॉक्स में। अभी रिसेंटली साढ़े नौ हज़ार करोड़ के करीब आपने Adani Group में जुटाए हैं चौदह सौ अस्सी रुपये के भाव पे, तभी मैंने कहा था इसे लेके बैठे रहो सोलह सौ रुपये पे, ये उन्नीस सौ दो हज़ार की तरफ जा रहा है, वो हो गया, दो महीने नहीं लगे हैं। तो जो खरीद रहा है ना वो भी पैसा बना रहा है, Adani Group पे पैसा आ रहा है और इन्वेस्टर भी पैसा बना रहे हैं, तो तीन तीन चार चार लोगों को फायदा हो रहा है, इससे अच्छा क्या चाहिए। होप आपको ये सारी सिचुएशन, सारा सिनेरियो समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.